आज भी मैं सुबह सुबह एक तरफ चाय बना रही थी और बच्चों के लिए लंच तैयार कर रही थी, क्योंकि उनको मुझे स्कूल भेजना था। लेकिन आज कुछ सुबह अलग थी, क्योंकि ये चिड़िया जो है लगातार शोर मचा रही थी। मैंने देखा कि आउटडोर पे जो एसी का आउटडोर है ना, उससे गिर के दो चिड़िया नीचे ज़मीन पे पड़ी हैं मेरी रेलिंग पे। एक देखिए झाड़ू के ऊपर पड़ी है और एक दूसरी जो है वो सिलेंडर के पास में पड़ी है। ये चिड़िया के बच्चे हैं जो उड़ने की कोशिश तो कर रहे थे, लेकिन इत्तेफाक से वो उड़ नहीं पाए तो घोंसले से नीचे गिर गए हैं। तो ये सुबह का काम जल्दी से मैंने निपटा के मैंने सोचा किसी भी तरह से मैं इनकी हेल्प कर पाऊँ। तभी मैंने क्या किया कि एक सूज का डिब्बा जो है ये कुछ मजबूत लग रहा था और बिल्कुल सही था, सही कंडीशन में था, तो मैंने सोचा इसको ही ना घोंसला बना दिया जाए, क्योंकि सुबह सुबह के टाइम पे मैं बाहर जाके ख़रीद के ला नहीं सकती हूँ, क्योंकि सुबह कोई शॉप भी नहीं खुली होती है और ना ही मैं ऑनलाइन मंगाने का इतना टाइम था। मुझे जल्दी से जल्दी उनकी हेल्प करनी थी, इसीलिए मैंने क्या किया ना, सुबह के सारे काम मैंने स्किप कर दिया। सबसे पहले मैंने बच्चों को स्कूल भेजा, क्योंकि वो तो टाइम से मुझे भेजना ही था। उसके बाद में मैं लेकर बैठ गई इस सूज के डिब्बे को। उसको चारों तरफ से मैंने इस तरह से टेप से कवर किया। मेरे पास सेलो टेप नहीं था, तो मैंने ये वाला जो भी घर में टेप रखा था ना, उसी को मैंने चारों तरफ इस तरह से इसको अटैच कर दिया, ताकि ये डिब्बा ना पूरी तरह से लॉक हो जाए। और मुझे किसी भी तरह से ना इसके लिए एक घोंसला बनाना था, क्योंकि जो एसी का आउटडोर है ना, उसके ऊपर जो इन्होंने घोंसला बना रखा था इस चिड़िया ने, तो उसके ऊपर मेरे बस की बात नहीं थी कि इतनी ऊंचाई पे उसको रखें। और मैं अगर रख रखने की कोशिश भी करती या किसी से मैं रखवाती भी ना, तो वो दोबारा अगर उड़ने की कोशिश करती तो वो फिर से गिरने का डर था। तो उसके बाद दोबारा बचे ना बचे, इस बार तो फिर भी वो दोनों बिल्कुल ठीक थी और कुछ भी नहीं हुआ था, लेकिन थोड़ी सी गिरने के कारण डरी सहमी सी थी। इसीलिए मैंने क्या किया, इस तरह से डिब्बा लिया और उसी के ऊपर इस तरह से एक कटोरी से माप के इस तरह होल कर लिया, ताकि उनको आसानी से उसमें बैठालते बन जाए। ये बहुत ही मजबूत कार्डबोर्ड का डिब्बा था और ये सू, सूज का डिब्बा था ये। और इस तरह से पहले मैंने तो इसको होल कर लिया। उसके बाद में ना इसमें मैंने एक ये इस टाइप की जो छड़ है, ये मेरे कपड़े स्टैंड का छड़ है। अभी आपके साथ मैंने वीडियो शेयर किया था, शॉर्ट वीडियो, कैसे मेरे बंदरों ने कपड़े स्टैंड को तोड़ दिया था, तो उसी में ये जो पाइप पड़ी हुई थी उसको मैं ले आई और उसी को मैंने सोचा इसमें क्यों ना यूज किया जाए। मुझे सब कुछ जुगाड़ू तरीके से ही आज बनाना था, क्योंकि कुछ भी मैं ख़रीद के नहीं ला सकती थी। इस टाइम सुबह के सात बज रहे थे, सात बजे के टाइम कुछ भी मार्केट में मिलना नहीं था। तो और मुझे जल्दी से जल्दी इनके लिए एक घोंसला तैयार करना था, ताकि ये चिड़िया को किसी भी तरह से मैं बचा पाऊँ, क्योंकि ये चिड़िया के बच्चे थे जो कि बहुत ही नाजुक थे और थोड़े डरे सहमे थे ऊपर से नीचे गिरने के कारण।
तो सबसे पहले मैंने ना इस तरह से इसको बना के रेडी कर लिया। एक तरफ तो होल था, एक तरफ मैंने होल किया और इस पाइप को इसके अंदर इस तरह से अटैच कर दिया। और उसके बाद में अब बारी आई इनको लटकाने की। तो इस डिब्बे को कैसे मैं हैंग करूँगी, तो इसके लिए मेरे पास कोई भी डोरी नहीं मिल रही थी या कोई रस्सी नहीं थी। तो मैंने क्या किया ना, बच्चों के जो शूज़ हैं जो छोटे हुए गए थे, जिसको रिटायर मैंने कर दिया था, उसके लेस मैंने निकाल लिया। उस लेस से ही ना इसको दोनों तरफ इस तरह से बांध दिया, एक तरफ ये और दूसरी तरफ। कहते हैं ना कि किसी को मदद करने की अगर आपके अंदर चाह है ना, तो अपने आप वो राह बनती ही जाती है। कहते हैं जहाँ चाह है वहीं राह है। इसी तरह से मुझे ऐसा लगा कि लगातार मुझे राह मिलती ही जा रही है और फटाफट से कुछ ही मिनटों में ये बन के रेडी हो गया। उसके बाद बारी आई इसके अंदर रखने की, क्योंकि बच्चे जो हैं बहुत ही नाजुक होते हैं, तो उसको इस तरह से हम तो नहीं रख सकते हैं। तो इसके अंदर मुझे कुछ सामान भी रखना था, जैसे कि खरपत जो डाल के उनका घोंसले के तरीके से ही मुझे इसको उसका रूप देना था। और इसको मैंने नीचे की ओर में टांगूंगी, क्योंकि ऊपर अगर हैंग करूँगी ना तो वो फिर से अगर उड़ने की कोशिश करेंगे तो बचने के चांसेस कम हैं। इसीलिए मैं बहुत ऊंचाई पे इसको नहीं हैंग करूँगी, इसको थोड़ा सा नीचे ही हैंग करने वाली हूँ। इसीलिए सबसे पहले मैंने क्या किया ना, घर में जो भी मेरे पास था, गार्डन में जो भी था, सूखे पत्ते थे, वो सब पत्तियाँ ले आई और इस टाइप से जो है नारियल का जटा थोड़ा सा पड़ा था वो, और उसके बाद में थोड़ा सा कॉटन, इन सबको मिक्स करके मैंने इसको इसके अंदर इस तरह से लगा दिया। और इसको थोड़ा सा ना वैसा कर दिया कि जिसके ऊपर चिड़िया को ना बैठालते बन जाए। इस तरह से धीरे धीरे सारा काम मेरा होता गया। सुबह की मैं पूजा नहीं कर पाई, सुबह के जितने भी कपड़े धुलने थे, ये सब छोटे छोटे जो डेली रूटीन के काम होते हैं ना, वो सब मैंने नहीं किया। मैंने सोचा सबसे पहला काम मेरा ये है कि इनको सेव करना है किसी भी तरह से ना। अगर ये सेफ होती हैं तो मुझे दिली खुशी होगी, क्योंकि एक माँ ही समझ सकती है कि उसके बच्चे को जब प्रॉब्लम होती है तो कितनी उसको तड़प होती है। तो इसीलिए मैंने ना इस तरह से मैंने इसको तैयार कर लिया और इसी में मैंने चावल और दलिया जो भी मेरे पास था उसको भी एक कटोरी में रख दिया। और मेरे अपनी तरफ से जो भी मैंने समझ में आया वो चीज़, मैं इतनी एक्सपर्ट तो हूँ नहीं और मेरा फर्स्ट एक्सपीरियंस था इस तरह से किसी के जैसे नहीं हेल्प करना, और इस तरह से मैंने जैसे रख दिया इसके अंदर ऐसे। और उस तरह से अब जो है मेरा ये तो पूरी तरह से तैयार हो गया है। अब मैं साइड में पानी भी रखूँगी, लेकिन अभी नहीं रखूँगी क्योंकि इसको हैंग करने के टाइम पानी गिरने का डर है। तो सबसे पहले तो इसको मैं हैंग कर दे रही हूँ कुछ इस तरह से। इस तरह से मैंने रेलिंग पे ही बाहर ही हैंग किया ताकि इसकी माँ को ना आने जाने में बहुत आसानी हो और वो अगर कुछ खिलाना चाहती है तो खिला भी सकती है। इतना बड़ा होल है कि वो भी अंदर आ सकती है। इस तरह से मैंने अपने ही हिसाब से एक Chidiya ka ghosla तैयार कर लिया।
अब बारी आई इनको रखने की, क्योंकि मुझे ना इन सब चीज़ों में थोड़ा सा डर लगता है, जैसे छिपकली है, कॉकरोच है, उसी तरह से ये कोई भी जानवर हो ना, छोटे मोटे हों, बड़े हो, इंसेक्ट हो, सबसे मुझे बहुत डर लगता है। इसीलिए मैंने क्या किया ना, आ, हमारे यहाँ काम वाले भैया हैं, उनको मैंने शॉप से बुलाया और उनसे कहा कि भैया इसको जो है इन दोनों को सेफली उसके अंदर रख दीजिए। तो उन्होंने बहुत ही मेरी हेल्प की और इसमें ना एक तो बहुत सीधी थी और एक बहुत ही शैतान थी जो कि इतनी आसानी से हाथ में नहीं आ रही थी। और ये देखो बहुत सीधी है, ये बहुत आसानी से हाथ में आ गए भैया के और इन्होंने इसको घोंसले में बहुत सही सलामत रख दिया। Thank God ये था कि अच्छी बात, सबसे अच्छी बात तो ये थी कि ये दोनों बिल्कुल भी सही थी, इनको कोई भी चोट वोट नहीं आई थी। ये मुझे देख के बहुत ही अच्छा लगा। और देखो ये हाथ में नहीं आ रही थी तो भैया ने ना इस तरह से इन्हों उन्होंने इस तरह इसके ऊपर इसमें टब के अंदर इसको ऐसे डाल के फिर इसके अंदर रखा, क्योंकि हर किसी को अपनी जान बहुत प्यारी रहती है ना, तो ये इसलिए हमें लगता है डर के भाग रही थी कि इनको लग रहा था कि हम लोग इनको नुकसान ना पहुंचा दें। और कुछ इस तरह से भैया ने दोनों जो है इसके अंदर रख दिया, दोनों चिड़िया को। एक तो डरी सहमी सी बहुत कोने में बैठी है और एक ये देखिए आगे की ओर ही बैठी है। इनको देख के मुझे बहुत सुकून मिल रहा था और ये भी थोड़ा अच्छा फील कर रही होंगी कि इसे ऐसा लग रहा था कि हाँ थोड़ा सेफ़ हैं। उसके बाद मैंने क्या किया, पानी रख दिया कि इनको प्यास लगेगी तो पानी पी लेंगी। और देखिए दोनों छोटी-छोटी जो चिड़िया के बच्चे हैं ना, वो देखिए साइड में कोने में बैठे हैं। और इस तरह से मैंने इनकी हेल्प की और इनको हेल्प करके मुझे बहुत खुशी हुई और ये इसने शोर मचाना अब बंद कर।